Market बहुत ऊपर है, अभी एसआईपी पॉज कर दूं? बिल्कुल नहीं केतन जी, market पहली बार एक बार दस हजार भी गया था, फिर ग्यारह हजार भी गया पहली बार, बारह हजार भी गया, तेरह गया, चौदह गया, पंद्रह गया, सोलह गया, सत्रह गया, अठारह भी गया। निफ्टी की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे। वैसे ही सेम चीज सेंसेक्स के साथ भी हुई है। तो this is just a number, ये याद रखना जरूरी है। लॉन्ग टर्म में the trend is upward. If your GDP growth is 6 to 7%, if your inflation is 5 to 6%, add these numbers, and that's what is nominal GDP growth, and that's what you should expect from equity from the longer term point of view. तो उसको इसके बीच में कभी ऊपर जाएगा कभी नीचे जाएगा, बट ट्रेंड लाइन जो है वो पॉजिटिव है because we are in a growing economy. तो ये समझना जरूरी है। कुछ फर्क नहीं पड़ता, एसआईपी का लॉजिक ही खत्म हो जाता है जब हम उसको पॉज करते हैं market को देख के। The game of accumulation भूलना नहीं है। Return is a by product of that process. Discipline, SIP is a discipline, take it as a commitment. बिल्कुल उसको कोई कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए। Keep on investing, you will achieve your financial goals, you will create a good corpus. मैंने जब ये सेशन शुरू हुआ था तो 12 साल के एसआईपी का एक एग्जांपल आप लोगों के सामने रखा था। 12 साल, पैंतीस हजार रुपए पर मंथ, ऑलमोस्ट 50 लाख रुपए का accumulation. The value is between 1.3 to 1.4 crore, that too a category average performing fund, not the top performing, uh, from that category for that 12 year period. तो ये समझना बहुत जरूरी है। कुछ मत कीजिए, फॉलो कीजिए उस प्रोसेस को एसआईपी की। एक्यूमुलेशन में ज्यादा खुशी होनी चाहिए रादर देन रिटर्न्स में। और लॉन्ग टर्म गोल है, इनिशियल ईयर से एक्यूमुलेशन के market गिरता है, भाई इससे ज्यादा खुशी की बात क्या होगी कि इनिशियल ईयर्स में अगर market गिर रहा है, we are in accumulation phase, we will acquire more number of units, we will acquire more number of stocks. That's the beauty ना। वही तो, यही तो वो इंस्टॉलमेंट्स होंगे जो ज्यादा रिटर्न्स देंगे जब market गिरता है। तो बिल्कुल नहीं, अगर आपको लगता है कि यहां से market गिरेगा पॉज कर दो, भाई गिरने दो यार, एसआईपी को पॉज मत करो। और बढ़ गया तो खुश हो जाओ, पहले के एलोकेशन तो है ही। बट अगर आप सोच रहे हो नहीं नहीं मैं निकाल दूंगा, अभी नहीं करता, बराबर market जब गिरेगा तब डालूंगा, हो सकता है जितने महीने का एक्यूमुलेशन है वो आप खर्च ही कर दो, सेव ही ना कर पाओ। तो ये तो हम, we are trying to time the market, which is the most dangerous thing in this world, timing the market. बहुत सारे ज्ञानी लोग जो है Twitter पे बोल रहे हैं there is nothing, this is the myth, time, uh, time in the market is more important rather than timing the market. अच्छा अच्छा, मतलब अच्छे अच्छे एंकर्स, I was surprised, मतलब बहुत सारी रैशनल बातें करते हैं, बट कभी-कभी Twitter पे आके कुछ लाइक्स के लिए और कुछ सेंसेशन करने के लिए एक दो एग्जांपल दे दिए, देखो ये स्टॉक में अगर किसी ने इस पे एंट्री ली होती और उस पे एग्जिट लिया होता तो क्या टाइमिंग। कैसी बातें कर रहे हो यार, ऐसा होता है क्या कभी? क्या एग्जांपल बता रहे हो? ये तो ऐसा हुआ, मेरे क्लाइंट ने बोला था परिमल हम 52 वीक लो पे सेल करते हैं, 52 sorry 52 वीक लो पे बाय करते हैं, 52 वीक हाई पे सेल कर देंगे। It's so simple, the data is there. मतलब वाह सर, ये give him a round of applause, ऐसा लगा मुझे। और he was a finance head, finance head in a global company और multinational company which is in beverages. अब बताओ मुझे, और उसका मतलब टॉप टू बिवरेजेस की बात कर रहा हूं, उसमें से एक बिवरेजेस में वो फाइनेंस हेड थे एक कंट्री के। अब बताओ मुझे कैसे चलेगा ये, जब ऐसे सेंसिबल लोग ऐसी बातें करेंगे तो। तो दिस इज अ मिथ। तो ऐसा कुछ नहीं, हमारे लिए रिटेल इन्वेस्टर के लिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग में बिलीव करने वाले तुच्छ प्राणी के लिए time in the market is more important rather than timing the market. तो टाइम ज्यादा जरूरी है। मैंने एग्जांपल बताया ना, कुछ रॉकेट साइंस नहीं लगाया। An average investor least bothered about markets but followed the discipline of accumulation, and that investor got more than 12 to 13 or 14% returns from his or her equity investing through SIP. बिल्कुल नहीं करना है केतन जी, बहुत ही दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं, एसआईपी पॉज नहीं करनी है। एसआईपी कैसे डिसाइड करनी है? सेविंग जो है अपनी सरप्लस जो है उसको एसआईपी में कन्वर्ट करते जाना है, एक्यूमुलेशन में खुश रहना है, मार्केट गिरता है तो और भी ज्यादा खुश होना है, बिकॉज वही तो टाइम है जब ज्यादा नंबर ऑफ यूनिट्स मिलने वाले हैं। एज सिंपल एज दैट। कुछ भी कंफ्यूजन नहीं रखना है एसआईपी में। बाकी जो कुछ बोल रहा है छोड़ दो, मैं बोल रहा हूं इस इंडस्ट्री में इंडिविजुअल investors के साथ डील करने का एक्सपीरियंस है, उससे बता रहा हूं आपको गलतियां क्या नहीं करनी है। अनफोर्स्ड एरर नहीं करने, हम वो मैच जीत जाएंगे। अनफोर्स्ड एरर करेंगे तो मैच तो पक्का हारेंगे। और अनफोर्स्ड एरर तो अनफोर्स्ड होते हैं, वो तो हम खुद करते हैं, कोई फोर्स नहीं कर रहा हमें, तो वो बिल्कुल नहीं करना है। तो ये एक बहुत ही जेन्युइन और स्ट्रांग रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों के लिए।